हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो class 10th वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। ये वीडियो आपके English के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो का पार्ट 3 होने वाला है और ये आपका लास्ट पार्ट होगा जिसमें मैं आपको सेक्शन डी से रिलेटेड मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूँ। इसमें आपको दोनों बुक्स के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे और जो हमारा बुक में से पैराग्राफ आता है कुछ मैं यहाँ पर आपको पैराग्राफ भी बता दूंगा जो कि हमारे मोस्ट इंपोर्टेंट है 2025 के एग्जाम के लिए, और साथ में पोएम से रिलेटेड पैराग्राफ और उसके क्वेश्चंस जो हमारे English के 2025 के एग्जाम में आ सकते हैं वो सभी मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। लेकिन आप वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को स्किप मत करना। इस वीडियो से पहले ही मैं दो वीडियो और अपलोड कर चुका हूँ जिसमें मैंने आपको सेक्शन बी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और सेक्शन सी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बता चुका हूँ। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर आप देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। टाइम को बर्बाद किए बिना हम यहाँ पर सेक्शन डी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें। इससे क्या है, मैं जब भी इसी तरीके से और भी चैप्टर्स के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो अब देखते हैं हम इसमें सेक्शन डी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को, और यहाँ पर भी आपको लिखा हुआ दिख ही रहा होगा Uttarakhand board 2025 English 2025 paper important question. तो पहले यहाँ पर मैं आपको बुक के क्वेश्चंस दिखा देता हूँ और ये टेबल मैंने आपको इसके पहले पार्ट में समझा दी थी। मैं यहाँ पर आपको खाली सेक्शन डी जो हमारी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ वो मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। क्वेश्चन यहाँ पर आप देख लेना कितने आएंगे, और यहाँ पर ये जो हमारा सेक्शन होगा ये टोटल आता है हमारा 35 नंबर का। तो आप इस सेक्शन को ढंग से तैयार करके जाना। क्वेश्चन नंबर 12 से क्वेश्चन नंबर 20 तक ये हमारे सेक्शन नंबर डी के अंदर ही आते हैं। यहाँ से हमारा सेक्शन डी स्टार्ट हो जाएगा। ये हमारा पहला क्वेश्चन है जो कि हमारा अ लेटर टू गॉड। ये क्वेश्चन हमारा 2016 में भी आया हुआ है और 22 में भी आया हुआ है। इस साल के लिए लेंचो वाले चैप्टर से ये हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार रख के जाएं। और जिन स्टूडेंट के पास नोट्स नहीं है उनके लिए मैंने यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर भी दे रखे हैं, आप यहाँ से उनको नोट कर लेना।
ये हमारा अगला क्वेश्चन जिसमें हमें पैराग्राफ दे रखा होता है और उससे रिलेटेड हमसे कुछ क्वेश्चंस पूछ रखे होते हैं। ये पैराग्राफ है हमारा डायरी वाले चैप्टर से, आपको पता होगा। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ ये कितनी बार आ चुका है और इस साल के लिए ये क्यों मोस्ट important है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पैराग्राफ हमारा 2015 में भी आया हुआ है, 2022 में भी। तो ये पैराग्राफ आपका इस साल आ सकता है, तो आप इस पैराग्राफ को 2025 के एग्जाम के लिए जरूर तैयार की जाए। यह हमारा मोस्ट important पैराग्राफ है और आगे इसके क्वेश्चंस भी हैं और उनके आंसर भी, उनको आप वहां से नोट कर लेना, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। यहाँ से आप इन क्वेश्चंस को और इनके आंसर को नोट कर लेना। ऐसे ही हमारा अगला पैराग्राफ है वर्ली वाले चैप्टर से, तो यहाँ से आप इस पैराग्राफ को भी देख ले और इसके जो क्वेश्चंस हैं और उनके आंसर वो मैंने आपको आगे लिख रखे हैं, वहां से आप नोट कर लेना। और आगे मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि कितनी बार ये एग्जाम में अब तक आपके रिपीट हो चुका है। यहाँ पर आप देख ले, ये आपका 2015 में भी आ चुका है और 2022 में। ये भी हमारा मोस्ट important है, आप इसको भी जरूर तैयार रख के जाना। और इससे रिलेटेड हमें यहाँ पर क्वेश्चंस दे रखे हैं और इनके आंसर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। और इसमें पांच क्वेश्चंस दे रखे हैं, जरूरी नहीं है कि पांच ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए, कम भी आ सकते हैं। यह आपका तीसरा पैराग्राफ वाला क्वेश्चन जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, ये आपका 2016 में आया हुआ है और 2019 में आया हुआ है, तो आप इसको भी जरूर तैयार कर जाना। इस तरीके के पैराग्राफ आपकी बुक से दो आते हैं, तो कोई से भी दो आपके आ जाएंगे एग्जाम में। ये इस पैराग्राफ के क्वेश्चन है और आंसर मैंने यहाँ पर दे रखे हैं, आप हाथों हाथ इनको नोट करते रहना। नोट करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं है, इससे बढ़िया आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और ये क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन में मोस्ट मोस्ट important question है, इस क्वेश्चन को आप जरूर तैयार करके जाना। जो हमारा चैप्टर है the proposal वाला, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं क्यों मोस्ट important है। ये क्वेश्चन आपका 2015, 2019, 2023 में आ चुका है। अब ये नेक्स्ट आपका 2025 के एग्जाम में जरूर आएगा, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाएं। और यहाँ से आप इसके आंसर को भी नोट कर लेना, या फिर आपके पास इसका आंसर लिखा हो तो उसको भी आप याद कर कर जा सकते हैं।
ये भी क्वेश्चन हमारा प्रपोजल वाले चैप्टर से मोस्ट मोस्ट important है। क्यों important है वो आप यहाँ पर देख लें। 2016 में भी आया हुआ है, 2022 में भी आया हुआ है। तो आप देख लें, एक ही चैप्टर से दो क्वेश्चंस हमारे हो चुके हैं और एक शायद एक क्वेश्चन और है इसका आगे। तो इन दोनों क्वेश्चंस में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपका इस साल जरूर आएगा, तो दोनों क्वेश्चन को आप यहाँ से तैयार कर लें। यहाँ पर आप देख लें, ये भी क्वेश्चन हमारा प्रपोजल चैप्टर से है और ये क्वेश्चन हमारा 2024 में आ चुका है, इसलिए इस क्वेश्चन के कम चांसेस हैं। अब जो मैंने अभी ऊपर आपको दो क्वेश्चंस बताए उनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपका आ जाएगा इस साल, उन क्वेश्चंस को आप जरूर तैयार कर लेना। और ये जो आपका अगला क्वेश्चन है ये आपका डस्ट ऑफ स्नो जो आपकी पोएम है उससे रिलेटेड है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा मोस्ट important क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन हमारा 2016 में भी आया हुआ है और 2019 में भी। तो पोएम से ये हमारा मोस्ट important क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार कर जाना और बुक में जितनी भी पोएम है उनका आप सेंट्रल थीम जरूर तैयार कर लेना। ये अक्सर एग्जाम में किसी भी पोएम का पूछ लिया जाता है और ये हमारा इस साल के लिए important है, इसको तो आप जरूर ही तैयार कर लेना। ऐसे ही हमारा अगला क्वेश्चन है जो कि हमारा डस्ट ऑफ स्नो जो पोएम है उसी से ही मोस्ट important है और ये हमारा दूसरा क्वेश्चन हो चुका है एक ही पोएम से और ये हमारा 2016 में आया हुआ है और 2022 में, तो ये भी हमारा important है, तो आप इसको भी जरूर तैयार कर ले यहाँ से जल्दी से। ये हमारे पास पोएम वाले पैराग्राफ और ये जो पैराग्राफ है हमारा, ये हमारा फायर एंड आइस जो आपकी पोएम है उससे रिलेटेड है। और यहाँ पर आप देख लें ये पैराग्राफ आपका 2015, 2017, 2022 तीन साल आ चुका है। अब ये नेक्स्ट आपका 2025 के एग्जाम में जरूर आएगा। ये हमारा मोस्ट मोस्ट important है, आप इस पैराग्राफ को जरूर तैयार रखी जाएं। और ज़्यादातर इस पैराग्राफ से रिलेटेड हमसे तीन ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पर मैंने आपको इस पैराग्राफ के क्वेश्चंस भी दे रखे हैं और साथ में उनके आंसर भी, उनको आप यहाँ से नोट कर लेना। और यहाँ पर जो हमें इतने सारे क्वेश्चंस दे रखे हैं, इतने सारे क्वेश्चंस नहीं आते, ज़्यादातर तीन ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हमसे। और ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है जिसमें हमसे पोएम का नाम और पोइट का नाम पूछ रखा होता है, तो इसको आप जरूर तैयार कर जाना।
जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो सेंट्रल थीम होता है हर एक पोएम का, उसको आप जरूर पढ़ करके जाना। फायर एंड आइज वाली जो आपकी पोएम है उसका भी सेंट्रल थीम हमारा मोस्ट मोस्ट important है 2025 के एग्जाम के लिए। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये आपका 2017 में भी आया हुआ है और 2020 में भी, तो आप इसको जरूर तैयार करके जाएं। यह हमारा अगला पैराग्राफ जो कि हमारा 2016 में आया हुआ है और 2020 में, ये शायद हमारा टाइगर वाली पोएम्स है, आप देख लेना। और ये भी हमारा मोस्ट important पैराग्राफ है और यहाँ पर इसके क्वेश्चंस लिख रखे हैं, आप यहाँ से इनको नोट कर लेना और आंसर मैंने नीचे करवा ही रखे हैं। ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट क्वेश्चंस में मोस्ट मोस्ट important है, आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाना। ये जो आपका अमांडा वाला चैप्टर है इसमें यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, ये क्वेश्चन आपका 2015 में, 2020 में, 2022 में 3 साल आ चुका है। अब ये नेक्स्ट आपका 2025 के एग्जाम में जरूर आएगा, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाना। ऐसे ही हमारा अगला क्वेश्चन है और ये हमारा 2017 में आया हुआ है और 2023 में, तो ये भी हमारा important क्वेश्चन है। ये आपका 2025 के एग्जाम में जरूर आएगा, आप यहाँ से इसको जरूर तैयार कर लेना क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है, हाथों हाथ आप इन क्वेश्चंस को तैयार करते रहना। और ये जो आपकी फॉग वाली पोयम है उससे ये दोनों ही क्वेश्चंस हमारे मोस्ट मोस्ट important है। क्यों important है वो आप यहाँ पर खुद देख लेना। ये क्वेश्चन आपके 2015, 2023, ये जो आपका ऊपर वाला क्वेश्चन था, अब जो नीचे वाला क्वेश्चन है वो ही मैं आपको दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चन आपके इस साल जरूर आएंगे क्योंकि ये बार-बार रिपीट हो रहे हैं हमारे, और ये हमारे पोएम वाले क्वेश्चन में ही आएंगे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये क्वेश्चन हमारा 2017 में भी आया हुआ है और 2018 में भी। अब ये 100% है, आपको ये परसों English के पेपर में मिल जाएगा। यह है हमारे पास अगला पैराग्राफ और ये हमारा 2016 में आया हुआ है और 2019 में, तो ये भी हमारा important पैराग्राफ है, तो आप इसको भी जरूर तैयार करके जाना। ये जो हमारी पोएम है इसका नाम और पोइट को भी आप जरूर तैयार कर लेना। ऐसे ही क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं। और अब मैं आपको इस पोएम के क्वेश्चन और आंसर दिखा देता हूँ, वहाँ से नोट कर लेना।
दूसरा क्वेश्चन और ये हमारा पहला क्वेश्चन, दोनों ही क्वेश्चन हमारे मोस्ट मोस्ट important है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन हमारा 2017 और 23 में आ चुका है और ये क्वेश्चन हमारा 2017, 20 और 2024 में आ चुका है। तो ये जो आपका पहला वाला क्वेश्चन है इसको आप जरूर तैयार करके जाना, ये आपको एग्जाम में मिल जाएगा। ये क्वेश्चन हमारा लॉन्ग क्वेश्चन में मोस्ट मोस्ट important क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाएं। और अभी जो मैंने आपको ट्रिकी वाला चैप्टर बताया था उसी का ये क्वेश्चन है और यहाँ पर आप खुद देख लें कितनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है, 15, 17, 19, 22, 4 साल ये आ चुका है। अब ये नेक्स्ट आपका 2025 के एग्जाम में जरूर आएगा, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार कर लें। ऐसे ये क्वेश्चन भी हमारा लॉन्ग क्वेश्चन में important है, दो साल आया हुआ है 2016 में और 2018 में, तो इसको भी आप एग्जाम से पहले एक बार देख लेना। दोनों बुक से लगभग आप दो दो लॉन्ग क्वेश्चन जरूर तैयार कर कर जाएं। ये जो आपका अनिल वाला चैप्टर है ये भी आपका मोस्ट मोस्ट important है, ये भी आपको परसों एग्जाम में मिल जाएगा और वो भी लॉन्ग क्वेश्चन में। और अब तक ये कितने तरीकों से एग्जाम में पूछा जा चुका है आप यहाँ से नोट कर लें, और कितनी बार रिपीट हुआ है वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ, जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। 2016, 2020, 2024, तीन साल ये हमारा आ चुका है। ये हमारा 2024 में आ चुका है, इसलिए इसके चांसेस कम है, लेकिन आप तैयार लेकिन आप तैयार कर कर जाना। मोस्ट important क्वेश्चन है हमारा। और ये दोनों ही क्वेश्चंस हमारे शॉर्ट क्वेश्चन में important क्वेश्चन है, आप इन दोनों क्वेश्चंस को जरूर तैयार करके जाना। और यहाँ पर आप देख लें ये क्वेश्चन हमारे 2015, 2019, 2020, दो साल ये हमारा ऊपर वाला क्वेश्चन आ चुका है और ऊपर वाला ही क्वेश्चन ये हमारा इस साल के लिए ज़्यादा important है, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर देख करके जाएं। और ये जो आपका ग्रिफिन वाला चैप्टर है, इस चैप्टर से भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन इस साल जरूर आएगा, इस बात का आप ध्यान रखना। एक क्वेश्चन आपका 2016 और 2017 में आया हुआ है ग्रिफिन वाले से, और एक ये अगला क्वेश्चन है ग्रिफिन वाले से। ये क्वेश्चन भी आपका रिपीट हो चुका है, कब रिपीट हुआ है वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ, लेकिन आप ग्रिफिन वाले चैप्टर से इन क्वेश्चंस को जरूर पढ़ लेना। ये क्वेश्चन हमारा 2016 में भी आया हुआ है, 2022 में भी, जरूर तैयार रख जाना, परसों आपको एग्जाम में ये मिल जाएगा। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है, ये हमारा 2017 में भी आया हुआ है और 2019 में भी। important क्वेश्चन है, तैयार जरूर कर कर जाएं।
और ये क्वेश्चन भी हमारा शॉर्ट क्वेश्चन में important क्वेश्चन है। क्यों important है वो आप यहाँ पर खुद ही देख लें। ये क्वेश्चन अभी तक हमारा एग्जाम में 3 साल आ चुका है, 2016, 2017, 2022, यानी कि कुल मिलाकर अब ये नेक्स्ट आपका 2025 में आएगा। यह इसका पहला क्वेश्चन और यह इसका दूसरा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हमारा important है, लेकिन ये हमारा 2024 में आया हुआ है तो इसके चांसेस अभी कम है। लेकिन ये जो आपका अगला क्वेश्चन है नेकलेस वाला, ये आपका मोस्ट important है, आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार कर जाना। और यहाँ पर आप देख भी लें, ये आपका 2017 में भी आया हुआ है और 2022 में भी। आंसर आप यहाँ से नोट कर लेना। और ये जो आपका बोली वाले चैप्टर से क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी आप जरूर तैयार कर जाना। ये हमारा मोस्ट मोस्ट important क्वेश्चन है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका 2017 में भी आया हुआ है और 2019 में भी। इस क्वेश्चन को आप जरूर तैयार कर जाएं। आंसर मैंने यहाँ पर लिख रखा है, आप यहाँ से नोट कर लेना। तो सेक्शन डी से ये सारे क्वेश्चंस हमारे मोस्ट मोस्ट important हैं, आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर तैयार कर जाएं। और सभी के आंसर भी मैंने यहाँ पर आपको दे दिए हैं, जिनके पास नोट्स ना हो वो यहाँ से तैयार कर लेना, लेकिन तैयार ज़रूर कर कर जाना। जब तक ये वीडियो अपलोड होगी आपके पास टाइम बहुत कम होगा। तो ये थे हमारे Uttarakhand Board Class10 वालों की सेक्शन डी के मोस्ट important क्वेश्चन, जो कि मैं आपको यहाँ पर सारे के सारे बता चुका हूँ। और आप इन सभी क्वेश्चंस को ढंग से तैयार करके जाना, क्योंकि जो आपका सेक्शन डी आता है वो टोटल 35 नंबर का आता है। अगर आप सेक्शन डी को ही ढंग से तैयार कर लेंगे तो आप English में वैसे ही पास हो जाएंगे, लेकिन आप ढंग से तैयार कर लेना। और अगर आपको English के पेपर में कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर कर पूछ लेना, मैं आपको वहां पर बता दूंगा। और साथ ही अभी तक आपने एसएसटी और मैथ के 2025 के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट important क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो इनकी वीडियो मैं पहले ही चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूं और दोनों ही वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उन वीडियोस को आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। और ये वीडियो अगर आपके एग्ज़ाम के लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी सब्जेक्ट के मोस्ट important क्वेश्चंस के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें बताएं कि ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल थी या नहीं थी, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें।